दोस्तों, अगर आप अपने iPhone Me Instagram ID को अपनी डिलीट करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, आपको करना क्या है, सबसे पहले आप अपना इंस्टाग्राम ऐप ओपन कर लीजिए। इंस्टाग्राम ऐप ओपन करने के बाद जो भी आईडी आपको डिलीट करनी है वो खोल लीजिएगा सिंपली इस टाइप से, और साइड में थ्री लाइनिंग्स पे क्लिक करिएगा। उस पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाएगा अकाउंट्स सेंटर का, आप इस पर क्लिक करिए। उस पर क्लिक करते ही आपको एक पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन दिख जाएगा, आप इस पर क्लिक करिए। उस पर क्लिक करने के बाद simply account ownership and control पर क्लिक करिए। उस पर क्लिक करते ही आपको एक डीएक्टिवेशन और डिलीशन का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर से आपको कुछ आईडीज़ दिखाएगा। अगर एक ही आईडी ऐड होगी अकाउंट सेंटर में तो ऐसे ही दिखाएगा, अगर एक से ज़्यादा आईडी ऐड होंगी तो वो दिखाएगा। तो जो भी डिलीट करनी है आप उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको दो ऑप्शंस दिखेगा, आप सिंपली डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे कंटिन्यू कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको रीज़न सेलेक्ट करना होगा कि क्यों आप डिलीट करना चाहते हैं, जो भी हो वो सेलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करिए। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे अपना इंस्टाग्राम आईडी का पासवर्ड डालना होगा। पासवर्ड डालने के बाद सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करिएगा। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही आपको दिखाएगा confirm permanent account deletion. Okay, यहाँ पे आपको इस टाइप से डेट दिखा रहा होगा, ठीक है, कि इस डेट को जो है वो डिलीट हो जाएगा परमानेंटली, ठीक है। अगर आप जो है इस प्रोसेस को कैंसिल करना चाहते हैं इस डेट से पहले, तो सिंपली आप जो है अपने अकाउंट सेंटर के थ्रू या फिर अपने जो है अपना सिंपली आईडी लॉगिन कर लीजिए। जो भी अकाउंट डिलीट कर रहे हैं उसको दोबारा से लॉगिन कर लीजिएगा और आप इस टाइप से कैंसिल कर सकते हैं प्रोसेस, ठीक है। अदरवाइज आपका इस डेट को जो है वो डिलीट हो जाएगा अकाउंट परमानेंटली। तो करना है एक्चुअल में सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिए, शेड्यूल हो जाएगा, ठीक है, और इस डेट को डिलीट हो जाएगा। अगर वापस चाहिए तो फिर उससे पहले आप लॉगिन कर लीजिएगा और कैंसिल कर दीजिएगा डिलीशन प्रोसेस। ओके, अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।